दूसरा अध्याए या मेरे पावों की बीढ़ी के पास बैए तो क्या तुमने आपस में भेदभाव न किया और कुविचार से न्याय करने वाले न ठरे है मेरे प्रियब भायों सुनो क्या परमेश्वर ने इस जगत के कंगालों को नहीं चुना कि विश्वास में धनी और उस राज्य के अधिकारी हो जिसकी प्रतिग्या उसने उनसे की है जो उससे प्रेम रखते हैं पर तुमने उस कंगाल का अपमान किया क्या धनी लोग तुम पर अत्याचार नहीं करते और क्या वे ही तुमें कचरियों में घसिट-घसिट कर नहीं ले जाते क्या वे उस उत्तम नाम की निंदा नहीं करते जिसके तुम कहलाए जाते हो तो भी यदि तुम पवित्र शास्त्र के इस वचन के नुसार की तु अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रख जो कोई सारी व्यवस्था का पालन करता है परन तु एक ही बात में चुक जाए तो वह सब बातों में दोशी ठहरा इसलिए कि जिसने यह कहा कि तू व्यभिचार न करना उसीने यह भी कहा कि तू हत्या न करना यदि तुने व्यभिचार तो नहीं किया पर हत्या की तो भी तु व्यवस्था का उलंगन करने वाला ठैरा तुम उन लोगों की नाई वचन बोलो और काम भी करो जिनका न्याय स्वतंत्रता की व्यवस्था के अनुसार होगा जिसने दया नहीं की उसका न्याय बिना दया के होगा दया नयाये पर जैवंत होती है हे मेरे भाईयो यदि कोई कहे कि मुझे विश्वास है पर वद कर्म न करता हो तो उससे क्या लाब क्या ऐसा विश्वास कभी उसका उधार कर सकता है यदि कोई भाई या बहन नंगे उगाडे हो और उन्हें प्रती दिन भोजन की घटी हो और तुम में से कोई उनसे कहे कुशल से जाओ तुम गरम रहो और त्रिप्त रहो पर जो वस्तुए देहे के लिए आवशक है वह उन्हें न दे तो क्या लाब वैसे ही विश्वास भी यदि कर्म सहीत न हो तो अपने स्वभा में मरा गवा है वरन कोई या कहता है कि तुझे विश्वास है और मैं कर्म करता हूँ तु अपना विश्वास मुझे कर्म बिना तो दिखा और मैं अपना विश्वास अपने कर्मों के द्वारा तुझे दिखाऊंगा तुझे विश्वास है कि एक ही परमेश्वर है तु अच्छा करता है दुष्टाक्मा भी विश्वास रखते और थरथराते हैं पर हे निकमे मनुश्य, क्या तू यह भी नहीं जानता कि कर्म बिना विश्वास व्यर्थ हैं? जब हमारे पिता इब्राहिम ने अपने पुत्र इसाग को वेधी पर चड़ाया, तो क्या वो कर्मों से धार्मिक नठा रहा था? सो तुने देख लिया कि विश्वास ने उसके कामों के साथ मिलकर प्रभाव डाला है, और कर्मों से विश्वास सिद्ध हुआ, और पवित्र शास्त्र का यह वचन पूरा हुआ कि इब्राहीम ने परमेश्वर की प्रतीती की, और ये उसके लिए धर्म गिना गया. सो तुमने देख लिया कि मनुश्य केवल विश्वास से ही नहीं, वरन कर्मों से भी धर्मी ठहरता है, वैसे ही रहा विश्या भी जब उसने दूतों को अपने घर में उतारा और दूसरे मार्ग से विदा किया, तो क्या कर्मों से धर्मी न ठहरी? निदान जैसे देह आत्मा बिना मरी हुई है, वैसा ही विश्वास भी कर्म बिना मरा हुआ है.